प्रिय मित्रों, आज हम खरमास की कथा सुनाते हैं आपको। भगवान सूर्य से जुड़ी है खरमास की ये कथा। पौराणिक ग्रंथों में खरमास की जो कथा प्रचलित है, वह भगवान सूर्य से जुड़ी हुई है, यानी खरमास सूर्य से संबंधित है। इसलिए इन दिनों में सूर्य उपासना के साथ दान धर्म का विशेष महत्व बतलाया गया है। खरमास के संदर्भ में मार्कंडेय पुराण में एक कथा मिलता है, एक कथा का उल्लेख है जिसके अनुसार एक बार सूर्य देवता अपने सात घोड़ों के रथ पर सवार होकर ब्रह्मांड की परिक्रमा करने के लिए निकल पड़े, लेकिन इस दौरान उन्हें कहीं पर भी रुकने की इजाजत नहीं थी। यदि इस दौरान वह कहीं रुक जाते तो पूरा जनजीवन भी ठहर जाता। परिक्रमा शुरू की गई, लेकिन लगातार चलते रहने के कारण उनके रथ में जूते घोड़े थक गए और घोड़ों को प्यास लगने लगी। घोड़े की उस दयनीय दशा को देखकर सूर्यदेव को उनकी चिंता हो आई, इसलिए घोड़ों को आराम देने के लिए वह एक तालाब के किनारे चले गए ताकि रथ में बंधे घोड़े को पानी पीने को मिल सके और थोड़ा आराम भी। लेकिन तभी उन्हें यह एहसास हुआ कि अगर रथ रुका तो अनर्थ हो जाएगा, क्योंकि रथ के रुकते ही सारा जनजीवन भी ठहर जाएगा। उस तालाब के किनारे दो खर यानी गर्दभ, जिसे गधा भी कहते हैं, वहां पर खड़े थे। जैसे ही सूर्यदेव की नजर उन दो खरों पर पड़ी, उन्होंने अपने घोड़े को विश्राम करने के लिए वही तालाब के किनारे छोड़ दिया और घोड़े की जगह पर खर यानी गधों को अपने रथ में जोड़ दिया ताकि रथ चलता रहे। लेकिन उनके कारण रथ की गति काफी धीमी हो गई। फिर भी जैसे तैसे किसी तरह एक मास का चक्र पूरा हुआ। उधर सूर्यदेव के घोड़े भी विश्राम के बाद ऊर्जावान हो चुके थे और पुनः रथ में लग गए। इस तरह हर साल यह क्रम चलता रहता है और हर सौर वर्ष में एक सौर मास यानी खरमास कहलाता है। खरमास तीर्थ स्थल की यात्रा करने के लिए सबसे उत्तम माना गया है। इस महीने में भागवत, गीता, श्री राम पूजा, कथावाचन, विष्णु और शिव की पूजन शुभ माने जाते हैं। तो बोलिए जय सूर्यदेव, जय।